पूर्णी पूर्वियों मैं गन्षाम दोडिया गुरुग्राम दिगरी पूले चक्पास्पियल श्रीविजनगर के यूजूब कैनल में आपका स्वागत करता हूँ आज भी एक फाइलियर इस्ट्री अदूनित भारत का इत्याद जिसमें की 1740 से लेकर 1956 तक की रिपनाव की जानकारी दिवी है आज का नुमारे टोपिक रहेगा वहा है पंजाब का प्रिडिस सम्राज्य में विल्याद के बारे में जानदारी ना तरहे है मुगर गार में सम्रथ और जावु और प्राथ जोपिया राजी पहे ना शिक्कों के दस्में गुरु तथा अंतिन गुरु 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 शिंचि ने शोना सो नियाने में, व्यक्तिकत गुरुता के सिधांगों खतागर खासा बंद की स्काता कीई। शिक्कों के दस्में गुरु तथा अंतिन गुरु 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 शिंचि ने शोना सो नियाने में, व्यक्तिकत गुरुता के सिधांगों समाथ कर खासा बंद की स्काता कीई थी। जिसके कारण सिक्खों को विशिष्ट वेश्पुशा, केश, कंगा, क्रिपान, कडा, पैकच्छा आधी धारन करना होता दा। गुरु थम के सिधांगों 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 सिख्षों की पविश्थ दुस्तक गुरु ग्राण शाहिक ध्रमपुशका स्षान लिया। बूरुतब के शिधान नदन होने के बाग, सिक्कों की पहित्तर पूस्तर गरं शाय ने धरन बूरु का स्काल लेलिया, बूरु भोविन सिंधी की बृध्यू के बस्चार, बूरु की बनप्रा सवाबतों गे, उसके शिशय बताबालन ने सिक्षों का ने सबाला था बंदा बहादू जिसके बज़्पन का नाम लक्ष्मन देता ने पंजाब के सित किसानों को एक अत्री करता बंजाब के सित किसानों को अत्री करते गुवलों से लगता आठ वर्ष तर संत्रा सो सह से लेकर, संत्रा सो पत्रा करते पिरोंने संबश दिया तब आप शिख्धू को दुर्जय शक्रिक बनाया अधाद शक्तिशाली सेना के रुपे सित जान्दी को सबखित दिया बंदा बहादु को उसके शिश्य है, सच्चा पाद्शा अत्वा सच्चा सम्राज कहते थे बंदा बहादु को उसके शिश्य है, सच्चा पाद्शा अत्वा सच्चा सम्राज कहते थे 1711 में मुगर बार्शा परुप सियर्वार, बंदा बहादु की उसकी फुक्तर समेर संत्या दरवादी जाती है जिसके बाद सिख राश्र का जो भागया है, निमन स्थर पर पहुँचाता है बंदा बहादु की जिसकी आदिया 1711 में मुगर बार्शा परुप सियर्वार, बंदा बहादु की उसके उत्तर समेर भक्त्या दरवादी जाती है जिसके बाद की सिख राश्र का जो भागया है वहें निमन स्थर पर पहुँच जाता है तो फरुप सियर्थ की बृत्यू और मुहमद शाह के समय पंजाब पर नादिश शाह के आक्रवन ने सिखों को एक बार फिर अपने को संगटित करने का अफसर प्रदान गिया 1726 में पंजार में निम्ट मुगल सुवेदार जकारिया खान ने सिखों से समझोता करने की उदेश्य से उन्हें जागीर और नवाबी देने का प्रश्तार रख था जकारिया खान वारा फैजरपूर के कपूर सिंग को जमिलार नवाब के रूप में मानेजा दी गई कालांतर में कपूर के नेद्टम में पंजाब के सिख त्रिशक जो की प्रसक प्रसक जत्तों में बंडे कोई थे को संगधित कर एक ऐसे दल के रूप में विक्सित किया जो दल खाल्शा के रूप में अस्तित्व में आया सिक्खों की धार्मिक सैना के रूप में विक्सित दल खाल्शा को कपूर की मृत्यू के बार जस्टा सिंग एहलू वाल्या ने अपना नेतर्तव प्रदान किया था जस्टा सिंग के नेतर्तव में ही दल खाथ सा जो था वह बारा सुतंत्र मिसल या जत्रों में भी भाजित हो गया कनिगम ने यहां मिसल को अर्वी बाशा का श्यक्त बताया जिसका है समान या फिर एक जैसा था प्रतेख मिसल का अपना एक जंड़ा नाम तथा निशान हुआ करता था सभी मिसलों के नेताओं के एक समीति होती थी जो सभी मिसलों के कारिव का संचालन करती थी अफगान आकर्मन गता मुगर्व सुब्यदारों के अत्याचारों के कारण उस समय पंजाब में एशान्ती और एडवस्ता की स्थीति फैली होती दल खाल्सा ने एडवस्ता की स्थीति को समाथ करने के उगिशे से 1723 में राखी प्रथा के अंत्रगर्थ प्रते गाम से उपज का एक पटे पांच हार लेकर दल खाल्सा उसकी सुरक्षा का प्रवन करते थे इस प्रणाली के द्वारा ही इस सिखों का राज अनिक शक्ति के रूपी विकास हुआ था उत्तरवर्ती मुगल शाज्टों के द्वारा हेलू वालिया विशल के इस संस्तापत से सर्दार अस्था सिखों सुल्तान एक ओम क्युपादी भी इन्होंने स्वैम को बादशा गोशित कर अपने नाम के सिख्य भी जारी किये थे पंजाब में पट्याला, नाबा, तथा जिंद, नजवारों की साथना फुल्किया विशल के द्वारा की कही थे फुल्किया विशल के सर्दार आला सिये को एहमद शाह अबदाली ने 1765 में तबर ओ आलम एक नगाड़ा और एक निशान बेट किया था आद्मोनिग पंजाब के निर्मान का जुशे है सुकर चकिया विशल को दिया जाता है इसी विशल में रंजीज सिंग का जानम हुआ था सिखों ने 1764 में पंजाब से अफगान आकर्मन कारियों के परभाव को खतम कर देख तेख और फतेख मुद्राले युक्त शुद्चांदी के सिखों का प्रेशन करवाई जो कि बग्जाब में सिख प्रभुता के प्रतल को दोश्यक माने जाते हैं 1763 से 1773 तर सिखों ने अपनी सथा का विस्तार जो है सहारण भूट से अक्षी में अटक तक और दक्षी में मुंतार से उत्तर में कांगडा और जम्मू तक विस्तित किया था सुकर चक्या मिसल के प्रभुक महा सिंग के पुत्तर रंजीत सिंग जी थे महा सिंग की विसल का जो अधिकार है राभी और चेनार के बीट के शेतर में था अब है रंजीत सिंग और पंजाब तो रंजीत सिंग और पंजाब के बारे में जानकारी प्राप करेंगे काबुल के शाशर जमर्श है जो कियब्दागी का पुत्र था इसने रंजीश सिंगी को उसकी मैर्दकुन सेवाओं के लिए 1798 में राजा के उपादिर प्रदाम्दी थी और लहोर की सुवेदारी जो है ने सुंपी थी 1799 में से 1805 के लिए रंजीश सिंग ने भंगी मिसल के अधिकार से लहोर और अम्रिशर को छीट कर लहोर को अपनी राजानी इन्होंने बनाया था 1808 में रंजीश सिंग ने 17 नदी को पार कर फरीज कोड मुलेग कोडला और अंबाला परिखों ने कबजा कर लिया अंग्रेटों रखा विरोदी सिंग राज्यों के भैटे कारण रंजीश सिंग ने 1809 इसली में लाड मिंटों के दूर 14 मैटों से अम्रिशर की संदी कर लिए अम्रिशर की संदी के द्वारा गंजीश सिंग के 17 नदी के पूर्वी दर्ट पर विस्तार को सीमित कर दिया गया तखा उत्तर में राज्य विस्तार की छूप दी गई संदी के बाद रंजीर सिन ने राज्य विस्तार की पूर्वी सीमा को 17 तक सविकार कर लिया था उत्तर पक्षि में अपने राज्य का विस्तार करते हुए रंजीर सिन ने 1818 में मुल्तान और 1819 में कश्मीर तथा 1823 में पेशावर कर इन्होंने अपना एकारिकार स्थाविट कर लिया 1809 में शहाशूजा जो की अवदालिका को उत्र था जिसको उसके भाई ने पदस्ट कर दिया था लहोर में निर्वासी जीवन वैधीत कर रहा था रंजीर सिंग ने उसे पुने 187 करने में सहायता थी राजा रंजीर सिंग को अपकार शाशक शहाशूजा से ही वह प्रसित कोहिनों दीड़ा प्राप्टुगा था जिसे नादिशा लाव खिले से रूपकर ले गया सिख सैनगती हरी सिख नलवा ने जमरूर तथा पेशावर को अफगानों के कब्रे से चिंग लिया अफगानिस्तान में रूस के हस्तशेव से चिंदि इस इंडिया कंप्टी ने दोस्त मुम्मद को अटाकर शहाशूजा को काभूर का शाशक बनाया तब ही एक त्री पक्षिय संदी 1838 में शहाशूजा रंजी सीख और अग्रेज के मंद्या की गई थी इसके द्वारा बिटी सैना को पंजाब से बुजरने का जौशर प्राप्त हो गया तब 27 जूम 1849 को महा राजा रंजी सीख की विक्तिव हो जाती है आये हो देखने हैं महा रंजी सीख का प्रशाशक तो महा राजा रंजी सीख एक महा पिजिता होने के साथ एक उशर प्रशाशक में रहे इसने ब्रिटिश सता प्रासिसी सैने वहस्ता के अधार पर एक कुशन सुप प्रैशिक्षित और सुप संगभित सैना का दिर्मान किया था चन्जीत सिंग ने यूरोपियं प्रैशिक्षकों एलाड, बैंतूस, और अभी टेविक के सैयों से एक ऐसी सैना का रखन किया जिसमें की यूरोपियं, सैनि, एम, बदिकारीं के सासा, सिक्ख, गोर्खा, बिहारी, उडिया, पठाज, डोग्रे, पंजाबी, मुस्तलमान, आदिक, सभी शावित थे राना रंजीर सिंग की स्थाई सैना फोज ए आइन के नाम से जानी जाती थी राना रंजीर सिंग की जो सैना है फोज ए आइन के नाम से जानी जाती थी जो कि उसम्में एशिया में दूसरे स्थान पर थी रंजीर सिंगी ने लवोर में तोप निर्मान का पारखाना भी बोला जिसमें मुस्लिम तोपची नोपरी पर रखे गए थे रंजीर सिंगी ने विबिन सिक्विस्णों को संगठित करने के उदेश्या से राज्य को सरकार एक हालसा का नाम दिया तता अपने द्वारा चलाए गए सिक्वों को नामनक शाही सिक्वे का नाम दिया था रंजीर सिंग के सरवादी कुश्वश्णिय जो मंत्री थे हारी सिंग नोला, दीना नार जो कि वित मंत्री थे और फकीर अजीबू दीन थे रंजीर सिंग का कारता नामक अधिकारी शाशक की ओर से राजसव सक्रहे करता, खजांची, लेखा का न्यायदे, मजिस्टेट पार ततासीमा शुबक अधिकारी और लोगों का समाने प्रेवेक्शन का कार्यार करता था, इतियासकार हंटर होते ने दंजीर सिंग की फोज के बारे में कहा भी था, स्थिरता और धार्मिक जोश में, ओलिवर कैम्प विर्ट की आइरन साइड, नोहे सैनिक के बाद इस सैनकार कोई जोड नहीं है, एरोपियन, फ्रांसी सीग, विक्तर जैक वीमो ने दंजीर सिंग को एक ऐस अधारत पूरुष, छोटे पेमाने पर एक बोना पार्ट कहा, दंजीर सिंग भारत के प्रादम शाशक थे, जिनोंने सहायक संदी को ए सरिकार कर अंग्रित्यों के संभख्ष आसर संभख्ष पर नहीं किया, 1849 में महाराना रंजीर सिंग के मृत्यों के बाद उसके अलब द्यसक उत्तत दलीप सिंग के सिंगासन प्रोहन के बीर, 1849 तर तीन एयोग्यां उत्रादिकारी उत्तरमश्य खड़क सिंग, नोनिहाल सिंग और शेष सिंग ने शाशक किया था, 1849 में महाराना रंजीर सिंग के अलब आयुपुत्तर दलीप सिंग, राज माता जिंदन के स्रंशन या प्रतिशाशन में सिंगासन रूर दुआ, दलीप सिंग के समय अंग्रेजों ने पंजाब पर आकर्मन किया था, प्रिनाम सरूर प्रतम आगल सिख यूद प्रारम हुआ था, दलीप सिंग के समय अंग्रेजों ने पंजाब पर आकर्मन किया, प्रिनाम सरूर प्रतम आगल सिख यूद प्रारम हुआ प्रतम आगल सिख यूद जो की 1845 से लेकर 1846 इसरी तक चला था, इसकी जानकरी जो है प्रतम आगल सिख यूद जिसकी जानकरी जो है हम कल की वीडियो में प्राप करेंगे, आज का जो टोपिक यहीं समात होता है कल हम पंजाब का ब्रिटिश आश्यन में बिल गया है इसके अतगर पतम एवां दृत्ते आनकी सीख यूद जो लड़े गए थे इसकी जानकारी हम कल के वीडियो में ब्राप्त करेंगे तब तक आप बर्पे रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें, दन्यवाद